हर समस्यान के इनकी knowledge में हर तरहागा ज्यान उनकी पात चालिज पूटे की बात हो चुक्कि विधायक जी और गलियां वो भी बना रहे हैं अभी नो नंबर गली का उध़ब करने की लिए विधायक जी आए आगे भी गलियां बनेंगी। अभी हमने भी जो में जो पुल्या थी यह पुल्या चूड़ गई है तो हमें नगरपालिका में दी अप्लिकेशन वहां पे वहां से बनी है जिसने लोगों में बहुत परशानी थी आने जाने में आप सब कोई पता है आप लोग को इहां रहने वाले कितने लोग इहां गिर ऑर हमारा अगरा जी से यह है बाद आप आप सबस्क्रान ओखाना एर तो हम आपड़े अपने सब्सक्क्राइब कि अधिक गई इसके लिए यहां पर भी थोड़ से कलो नीम इस्ञाम में अप्रोसा इन्वापर विश्टरा कर वो तरह बोप इस तरह कर दो कि वह इन नहीं कहोंगी कि अधिक आप उसक्ताइब कर दो पता है हमने क्या के यहां पता है कि नहीं पता है कर दो भी हुआ था सब्टरा यहां पर एक है मसलिका उस्टरा आफेल और यहां पर प्राम अवार्व कि यहां पर चाहिए चाहिए है लाली कि ए के देंतर पार आप अधिक है नर्यांने जो यहां शार बात कि अगया है सब्सक्राइब करें लोगों के लिए सरकार के द्वारा कार्ट बढ़ना एक सर्मिकों के लिए उसमें दो लाग का बीमा है और तीन हजार रुबे जब साथ साल का रिटायर हो जाएगा तो पैंसन का ब्रोस्ता है वो कार्ट बन रहे हैं यहां कुछ भरे गए कि नहीं आप दूसरों को बताओ आप लोग बताते हैं यह दिक्कत है अपने पड़ोशी का बढ़वा हो बहुत सब्सक्राइब कर रहे हैं और तमाम स्कीम है जो अपने गरीबों के लिए मने मुक्मत्री कर रहे हैं तो थोड़ा नदीती बताएंगा लॉनी में कितना काम हुआ उसे सुक्षम में लंबा नहीं हाली यह बताते हैं कितना यह चीज़ होगी लॉनी में जहां बने थे तो त प्रवीफ हो जाए जो स्कीम हुआ अभी फैदा लोग उठा ले तो सभी को राम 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 आज यहां उपस्तित को सभी बुदरों के नोजवानों के और मेरी मातर सक्तियों के चड़नों में प्रणाम मंच पर आसीन सभी गणमाने व्यक्तियों को का स्वागत अभिनन और आप सभी की तरफ से हम सब के लोग प्रिये नेता और मेरे जैसे हजारों लाखों कारे करता हो के मार्व दर्सक मैं अपने माननिया विदायक श्री नंद किसोर गूजर जी का आपकी इस वाड में आप सभी की तरफ से बहुत दोध हरदिक स्वागत पर विननन करता हूं आप भी सब तालीव जाकर भी नंदन कर दें क्यूंकि विदायक जी माला पहनते नहीं है इन्होंने एक प्रंड लिया है अपना कि जब तक यूगको का जो हमारा हिस्सा है वो हमारे इंडिया में पूरा नहीं मिल जाता जब तक मैं माला नहीं पहनूंगा और ऐसे सथे वि कि जब से सरकार आई उत्तर पर्देश में मुख्यमंत्री योगी अधित्यनाजी बने और लोनी में आप लोगों ने अपना बहुमूले वोट देकर मानने विधैक स्री नंकी शौर गूजर जी को विधैक बनाया तो उसका एक मस्बक्सद यही था कि हम लोग लगनव की विधान सभा में नहीं जा सकते हमारी लोनी की मूल शिवधाओं के लिए लखनव विदान सभा में हमारी सबकी आवाज बनके जो 18 लाग लोग लोनी में रहते हैं उनकी अवाज बनके कोई व्यत्ती घूंजे जिसके हमने विश्वास जताया पार्टी ने भी विश्वास जता है और आपने वोट दे के भरपूर क्योंकि पहले भी पार्टियों से लड़े थे पर जीत नहीं पाये थे पर आपने जब भरपूर वोट दिया तो मानने विदायक नंकी शोर गुजरती कि हमारी समकी आवाज बनके लखनव जैसी पवित्र विधान सभा में जाने का उन्होंने काम किया तो पहले सतर साल पहले सतर साल पहले हमारी लोनी में बहुत सरकारे आई बहुत सरकारे आई बहुत विधायक बने बहुत और भी नेता है बने गए पर मुझे आप से पूछूंगा भी आप बता भी देना आज से चार साल पहले हम दो पांस साल पहले चले जाएं तो काईदे म सरकाले थी तो मुझे आप बताईए बिजली कैसी आती थी विजली आती थी क्या जो बात सही हो से बताना विजली आती थी क्या ध्यान होगा आप लोगो जन्नेटर के बिजली की विजली की विवस्ता को दुरुस्त नहीं किया गया विजली की विवस्ता दुरुस्त ऐसे नहीं कि कोई मंतर से हो गई हो उसके लिए विदायक जी आपने जो आवाज बना के लखनो भेजा उस लखनो विदानसवा में विदायक जी ने बोला कि लोनी में विजली आठ या दस गंटे आती है ट्रांसफारम फुक जाता है तो दो-दो महीने में आता था आता था नहीं आता था और उसका चंदा उगाना पड़ता था हम लोगों को पचास पचास सो सो रुपे करके चंदा उगाना पड़ता था आज ट्रांसफारम फुकता है तो क्या दूसरा दिन भी लगता है उसे क्या चंदा उगाना पड़ता है मैं आज अगर यह विवस्ता है दुरूस्त हुई है तो उसके लिए उर्जा मंतरी श्रीकान सर्माजी से विधायक जी मिले और अपने मुख्य मंतरी से मिले उससे धा आती यह वाजार कंबे लगवाए गए बारहए जार कंबे लगवाए गए बारहएजार में लुक्ता है 12,000 खंबे लगे 366 गए ट्रांस्वारम लगे 322 ट्रांस्वारमों के लोड बढ़ाए गए जब जाके लोनी की बिजली वेवस्ता दुरूस्त हुए अभी माता जी कहा दी थी पहले अमारी नाली बना दो अगर बिजली नहीं आती थी बच्चे नहीं पढ़ पाते थे बिजल जादा कुछ नहीं रहता था उसके बाद जब बिजली दुरूस्त ही शिक्षा के नाम पर मुझे आप यह बताईए हम लोगों के बच्चे क्या दिल्ली पढ़ने के लिए ही पैदा हुए है क्या हम लोगों के बच्चों के लिए किसी ने यह सोचा कि लोनी में कॉलीज होन जाती थी आदे से जादा बच्चों के यमना भ्यार और इसमें बढ़ते हैं बच्चे मेरी भी भेहन वहीं पढ़िए मैं भी तो यहीं का रहने वाला हूं बाहर से यहां बसाओ आपकी तरह तो मुझे भी वह दर्द बता है जब एक मा की बेटी पढ़ने जाती है लो जब सुरक्षा नाम की कोई चीजी नहीं थी बाप और भाई तो चले जाते हैं काम पर उनका तो समय कर जाता था पर उस मा को बहुत चिंता रहती थी उस पढ़ाई को देखते हुए आज लोनी में दो बारवी के इंटर कॉलिज बनवाए गए एक लड़कियों के लिए और एक काम चल रहा है मैं वह कोई काम नहीं बता हूंगा कि जो हम करवाएंगे जो करवाएंगे वह तो बहुत बड़े प्लान है जो भाजपा की सरकार में विधायक नंद किसोर घुजर जी के नेत्रत में हुआ और वह एक डिग्री कॉलिज एक आईटियाई कॉलिज यहां नोज प्राइमरी स्कूल के सभी जितने भी प्राइमरी स्कूल पहले थे उनमें ब्रैंचेश डलवाई मानने विधायक जीने दो करोड रुपे अपनी निधी से देखें के गरीब का बच्चा जमीन पर बैठके पढ़ाई ना करें उसके मन में कोई देश भावना ना आए वो भी उसे भी ऐसा लगे कि प्राइवेट स्कूलों में पढ़ाई करें है यह यह जानकारी है आपको कि इत्रा सिक्षा के लिए छने यह जानकारी है किने लोगों को पता हाई जिखेंगे को रहना चलको एड़िस्न करा ने और जितने प्राइमरी स्कूल है वो सब जगे ठीक हुए आई टी आई भी पुस्ता चौकी मारी पढ़ती है पहने बाहर जाना तो वहां पास में है यह चीजे बनके तयार होगी है यह नहीं कि यह बनेंगे अब तो यह आपको ध्यान लेना चाहिए कि शिक्षा का मावला इस करवातों दूसरी बात आप बताइए हमारे हैं सतर साल में जो विदायक बने और जो सरकारे बनी उन्होंने यह सोचा कि हम लोगा इलाज कहा होगा अगर जी टीवी होस्पिटल ना होता तो आधी लोनी तो खाली हो चुकी होती आप मुझे इमानदानी से बताओ आप लोग आप बताइए जो लोग बाटना चाहते हो जो लोग यूपी और दिल्ली को बाटना चाहते हो वो देश को चलाएंगे उनकी अकल पर पथर पढ़ दे इंसान तो कहीं भी रहे हम लोग कहीं से आए तो लोनी में नहीं रहे हैं अपना इलाज बंगलोर करवाता है उसके भी थे पर नहीं उन्होंने नहीं सोचा पर विधायक जी ने इस बात पर चिंता की जब केजरी वालने यह बयान दिया कि यूपी वालों का इलाज दिल्ली में नहीं होगा तो सबसे पहले मानने मुख्यमंत्री से मिले उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में उसके खिलाफ कर दिया तो लोनी वाले राज के लिए कहां जाएंगे तो उसका नतीजा है कि सो फुटा भिजली घर नाइपुरा के बरावर में चार मंदिल का सो बैटों का अलिसान होस्पिटल आप लोगों के लिए बन के लिए तैयार है जल्दी उसका उद्वाटा नोने वाला है आप सो बैटों का होस्पिटल बन के तैयार हुआ उसके बाद जो लोनी थाने के बरावर में च्छोटी सी बातर चेह बैडों की उसको 50 बैडों से जाधा करवाया गया उसमें ऑक्सिजन प्लांट खुलवाया गया लोनी नगरपाली का छेत्र में 55 वार थे जिन में 55 वारों में सिर्फ 9 डिस्पेंसरिया हुआ करती थी आज हमारी सरकार में विधाई जी के नेत्रत में 46 वारों में डिस्पेंसरी है नो वारों की डिस्पेंसरी भी 5 या 7 दिन में खुलने वाली है तो डिस्पेंसरी खुल चोटे मोटे हिलाज लिए हम लोग नहीं करवा लेते हैं पहले लोनी में बलऑarkan योज अगर कहीं अगर हमारा कोई भाई बंद अगर किसी दिक्कत में होगा तो आप अपने विधायक हमारे लिए बिजली जरूरी थी हमारे लिए शिक्षा जरूरी थी हमारे लिए हॉस्पिटल होने की सुधा जरूरी होनी चाहिए थी तो यह लोग शत्तर साल में जो नहीं करवा पाए वह हमारी सरकार ने मात्र तीन साल में करवाया क्योंकि दो साल करोना खा गया उसके बाद आजा आप बिजली पानी सिकित सा भी और आपका फशलक अगर आप सडक की बात करें तो यह लोनी तिर ये जुर्ट आपते से लोनी की मारकिट हम किख जा पाते थी आप मता ही फार्तक पर देशिने गहलेगरे बसे यू चलती ही थे आज इसे और इसे करेवा लोग निकलते होंगे जब दोनी में छोनिमे दोड़ों के बार और अंद का सरकार में नंधिर गुजरका नेटरब आपने बहुत लोग आपके पास नाना परकार की चीज़े लेके आएंगे आज इस रोड का भी आपका उधाटन हुआ ये रोड भी आपका पास हो गया ये रोड क्यों नहीं बन ला था ये रोड इसलिए नहीं बन ला था जो हमारा ये मैंट तीला से और दिल्ली तक का ये जो रास्ता है ये कितनी बुरी हालत में इसका भी आज मानने विदायक जी ने मानने मुख्यमंतर जी के साथ विच्वल बैठक में इसका भी उधगाटन कर दिया गया है ये भी रोड अब जल्दी इस पर आर्शीसी का काम शुरू होने वाला है अंदर के आज भी कहीं गिर जाए कीचड में तो आप मुझे बताओ मुझे साफ करेगा अपना या अपने पैर साफ करेगा सबसे पहले अपना चेहरा साफ करेगा लोनी का नाम ही बद्राम था आप ध्यान करिए दिल्ली से ओटो वाले लोनी में नहीं आते थे यह कहते थे गोल चक्कर उतार देते थे हमारे परिवार के लोग आते थे उन्हें बड़ी दिक्कत होती थी हम सब लोगों के पास वहां थोड़ी ना है किसी के घर में साइकिल है किसी के घर में स्कूटर है किसी के घर मोट साइकिल है वह भी काम पर ले जाते हैं लोग तो यह इतनी जो व्वस्था दुरूस्त की गई ओटो वालों के मन में से भैट आया गया आज किसी को वैपारी को हमारे जितने ज़्यादतर लोग यहां काम करने वाले होगे मुझे आप बताओ कि माताई भेहने भी हमारी काम करने जाती है तो कहां जाती है गांदीनगर या विभाने के लिखने को पर शुबहन आट बज़े साथ जा कर खड़ों के देखना आज शुब विब तो वैपारियों ने बड़ी बड़ी इंडरस्टी लोनी में लगाने का काम किया और जब लोनी में इंडरस्टी लगी तो इंडरस्टी वैपारी नहीं चलाता इंडरस्टी चलाता मजदूर हमारे और आप जैसा और उस मजदूर को यहीं वैपार मिलने का काम किवा जो हमारी दिल्ली सारणपुराईवे ये उत्तरपरदेश सरकार की उसमें था कभी बनने का नाम लिया इसे एनच में जुड़वाने का काम किया जैसे ये रोड मैं बता रहा हूं ये बन रहा है ये वाला बनेगा इस गली का उधगाटन है नाला बनेगा ऐसे ही ये जो आपके अज दिल्क अैस नहीं दूट ही आप चारों तरफ आप च्छोटी मोटी जो गलिया है कायदय में इमानदारी की बात विदायकों के काम छोटी गलियां बनाने के नहीं होते ना सापसफाई करवाने के होते उनके होते हैं बड़े-बड़े कॉलिज डिग्री कॉलिज, मेडिकल कॉलिज, पार्क हॉस्पिटल बिजली घर जो बड़ी चीज हैं जो विधान सभा में बोल के लाए जा सकते हैं क्योंकि किसी नगर्पालिका को चेयर्मैन को विधान सभा में बोलने की इजादत नहीं होती अंदर नहीं जा सकते हो लोग क्योंकि ये गरीमा होती है जैसे संसद में संसद जा सकते हैं ऐसी विधान सभा में विधायक जा सकते हैं तो विधायक आपका जागरूख हो, विधायक आपकी बात को रखें, तो बड़े-बड़े प्रोजेक्ट आएं, पर छोटे भी विधायक जी ने का के नहीं मेरी जुम्मेवारी है, जब नगरपालिका ने अपना काम धंग से नहीं किया, क्यूंकि नगरपालिका का काम है कु करवा रहे हैं, नगरपालिका 300명 करोड रुपे लोक आई थी रिपोर्टा है 300 करोड रुपे का घोटा ला गया, 300 करोड रुपे ठाए 300 करोड रुपे एगर लोनी में लग जाते है, तो क्या है हम गलियों की चिंता करते हैं, होग भार। चुनावी दोर है, नारा परकार प आपको चीजे बताई और जो मैंने चीजे बताई हений उन्हें जाकर आप देख लेना जिसके भी मन में लगता हो रहा है यहान से जाकर केसे लोग वह किंड़ा चंड़ाना पर वोट वाजपा को देना और हूं से यह पूछ ले पूछने갈ा' पूचलें उनसे यह सतर साल में अपने कर Goal shaking आप reduce बनाया क्या आपकी जब सरकार ठी आकने श्कूल बनाया क्या आपने बिचली गर्णाया क्यापने जुझे में पहले बनाया क्या ये सारी बात पूछ ले ना अगर कोई एक काम बता दे कि हमने ये करवाया था अपने राज में तो आप बिल्कुल वोट दे देना एक इसकी में और आपके पीछ में मैं बता दू फिर मानने विदायक जी को जिनको सुनने के लिए हम बैठे हैं इगाट बिल किसी पे 50जार ही घटा हो रहा होगा और पिसी पर कई है अगर किसी का रुका है उसके लिए बता रहे है वaken प्रण गिस्टों हो जायगा अब को श्रिफ जाना है एक्सन ओफिस एक्ष आप Breathe जाकर कर जा लिए कि जी हमारा यह बिल है बान ले जाओ धारन के तोर 50,000 का भी ले पचास जार के बिल पे 15,000 पेलेंटी है और ब्याज है तो 15,000 पेलेंटी और ब्याज खतम हो के बचा 35,000 अब 35,000 हम पे नगत नहीं है तो हम कैसे बरें तो उसके लिए 8 आसान किस्तों में आप उसे बर सकते है अगर 35,000 को 8 किस्तों में बाट दोगे तो वह 5,000 रुपे भी नहीं बचा और आप अपना बिल उसका रेजिस्टेशन करवाने की 30 जनवरी लास डेट है यह योगी सरकार और मानने विधायक जी का और स्रीकान सर्माजी जो उर्जा मंत्री है उनका एक बहुत बड़ी सोग पाठा है तो यह अगर किसी को भी जरुद में हो किसी का पड़ोस में हो तो आप लोगों बटागे यह जरूर करवा देना और आप लोग चिंता ना करें अभी तो हमें तीन साल मिले हैं अगर अगली बार आप लोगों का आशिरवाद मिला तो लोनी को वाक्य ही जो पहले लोनी में जैसे गड़े और हर जगे वो दिखता था बहुत बड़े-बड़े प्लान है मेडिकल कोलिज का प्लान है लोनी में 700 करोड रुपे से सीवर डालने का प्लान है ताकि किसी भी एक कोने में भी पानी ना भरे बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट लोनी के लिए बनाके हम लोगों ने रखे हुए हैं एक बार और आप लोगों का आशिरवाद मिला तो ल दिल्ली नहीं दिल्ली क्यार नौइटा क्यार सबसे इन सबसे सुंदर आपकी लोनी होगी यह हमारा वादा है आपसे